मेडिया जी बहुत बहुत आपका शुक्रिया जिसने आपके खरीव आदमी की वाज सुन रहे हैं सर मैं आज सादार देने हुए जहां रोज दोड़ते हुए एक हमें पारिस विकिंग इजबली असक बच्चों के बनाने हैं जाता हूं जाते हैं हमारे पास नहीं है उदर जाओ हमें ऐसे दोड़ते पांस आदेने हुए कुछ वड़ीए कई कर ला आये थे मैं तशिख्डार साहब ने बोला आपके आज आनका थीक है आज मैं कल चले गया आज दबारे आये तो उन्होंने बोला उदर देखा इनको बना दो आखरे चले जो आपको मंडे को देंगे मैं चलो ठीक है उदर गाड जिसको पूछते हैं वो बोलते हमारे पास नहीं रिगाड और के पास जाओ पुड़ते हैं मेरा पास नहीं को मैं दबा रहे हैं क्या आज कार्दो इतनी बात कहते हैं उन्होंने मुझे लगा दिया लफड़ लगा दिया सर ऐसे आपको पदा हमें बड़े बड़े तसीरदार जांद हमारी 55 उमर है मैं उससे काम से काम से 10-15 साल बड़ा होगा लेकर उसे शक मुनिया यह तो हम क्योंकि वह भी कहीं बाहर गवाँ में चले दे तो उसके बाद फिर मैं आप बहुत बहुत हुँए मेदी अपास आया मैं अपना प्टार इसके बादा मुए को अपने उद्र से आदमी लेकर मैं इसके हमारी कोई गलती है तो से बिलकूल किया जा अगर मेरे कोई गलती ने कुछ नहीं कि वाज गृब आदम की जहीं वाज होती है सर मैंने बोला सब्सक्राइब करने होती है अगर इते सर तजीरदारा उसके उपर डीसी है अगर पुड़ारी जाए जो हमें लेकरे इतनी हमें तो उसको पूछना है अगर बो निकरे उपर वाज बनाए वाज बनाए क्रिशनलाल मेरा नाम है मैं पत्राड़े में रहता हूं तो अभी आप क्या चाहते हैं सब्सक्राइब करता हूं मैं अपने अडिस्टर डीसी को अडिस्टर डीसी को और डीसी जोरी उसे मैं सब्सक्राइब करता हूं मेरे से ऐसे ग्रीव दुरुबा आदमी को एक जिमीदार आदमी को मारे से ऐसे तिसीर्दार साब ने से ऐसे लफन लगाया मुझे च्पेल लगाई यह बहुत दुख की बात है तो इसके लिए मैं रिया जार्ट करता हूं डीसीर जोरी अडिशन सब्सक्राइब करता हूं मेरे से बात के लिए अपने दफ्तर में अपने दफ्तर में दफ्तर में थे सब्सक्राइब दफ्तर से उड़के आए तो बहुत करते मेरे से बात कि वह ऐसे लगा थे फैल पाड़ने लगे तो फिर तो पदा नहीं की उन्हें दे दिए चलो फिर बाद में कहने लगा रुक रुक को देखो इसको जी है वह तो मैं आगया तो मैं आगया तो मैं आप किस तरह की कारवा ताकि आने वाले गृँव लोगों के साथ इस तरह का दुर वेवार किसी अधिकारी द्वारा ना किया जा सके और गरीव लोगों को प्रताडिक मेरी कोड़ी दौनी चाहिए विल्गार तो नेव्त हिल्दा साब ने बोला उस्ने बोला दिर घृटर लाओ साथ करते हैं तो तो नगल देता हूं तो उसको बोला मैं नगाल है दो अपनी कितनी दिहाडियां तोड़ करके सुन्दर बनी दफ्तर के चक्कर लगाते हैं। चोटे चोटे बच्चे हैं, उनका कोई सोचने के केला हूं। तो डीसी अर्योरी से मैं रिक्वाइच करता हूं। सार ये ग्रीब आदव आदमी है, जिन्होंने लफट चिबेल लगाई मुझे एज़ास को रोने चाहिए। और इसका मुद्धे बिलकुल मत अजम्यानोजे डीसी अर्योरी अडीशन डीसी सुन्दर बनी इनकी इंक्वारी होनी चाहिए सार। इसमें मेरी क्या करती है ये क्या नहीं।